Hi everyone, this is Rashmi Sinha, mentor, guide, friend and a host of today's video. और आज मैं लेकर आई हूँ बहुत ही important and urgent video for all the examinee जो एग्ज़ाम्स दे रहे हैं, बोर्ड्स हो, टेंथ बोर्ड्स, ट्वेल्थ बोर्ड्स या दूसरे सारे mcq exams जिनको ये तय करना बड़ा मुश्किल हो जाता है कि वो MCQ questions आ रहे हैं तो वहाँ पर objectives कैसे डिसाइड करें। बड़े क्लोज से होते हैं ऑप्शंस और बहुत मुश्किल होती है डिसाइड करने में, और एग्ज़ाम में बहुत ज़्यादा हमें confusion हो जाती है कि कौन से ऑप्शन को हम चूज़ करें। तो मैं आपको एक छोटी-छोटी कुछ स्ट्रैटेजी बताऊँगी, क्योंकि इस तरह के एग्ज़ाम की भी एक्चुअली ट्रिक होती है। जब क्वेश्चन पेपर तैयार किया जाता है तो छोटी-छोटी tricks फॉलो की जाती हैं, जिसकी हेल्प से आप अपने आंसर्स देते समय अगर इन tricks का ध्यान रखें ना, तो मैं आपको श्योर करती हूँ कि बड़े अच्छे मार्क्स आएंगे। तो आज का जो वीडियो है वो स्पेशली सभी MCQ exam देने वाले स्टूडेंट्स के लिए ही है, चाहे वो किसी भी तरह के एग्ज़ाम्स को देने जा रहे हों, उनको ये ट्रिक और स्ट्रैटेजी ज़रूर काम आएगी। और मैं अपने चैनल पर इसी तरह के बहुत ढेरों वीडियोस लाती रहती हूँ, स्टूडेंट्स को, पेरेंट्स को और सारे एग्जामिनी को, सभी को अपडेट करने के लिए। तो प्लीज़ मेरे सारे वीडियोस ज़रूर देखा कीजिए, और आपके भी अगर कोई अच्छे से सजेशंस हो तो बिल्कुल शर्माइए मत, आराम से कमेंट सेक्शन में बता दीजिए कौन से आपके सजेशंस हैं। तो चलिए मैं अपनी स्ट्रैटेजीज़ आपको शेयर करती हूँ, ठीक है, let's start. Tricks के पहले जो चीज़ मैं आपको बोलना चाहूँगी वो ये है कि आप जब एग्ज़ाम सेंटर में बैठे, जब एग्जामिनेशन हॉल में पहुँच जाते तो सबसे पहले अपने आप को पीस में लेकर जाएं, राइट। अपना टाइम डिवाइड कर लें। टाइम ड्यूरेशन होती है, डेढ़ घंटे का पेपर हो, तीन घंटे का पेपर हो, जितने भी देर का पेपर हो, बिल्कुल पीसफुली आपने पेपर देना है, क्योंकि आपने ये सिक्योर कर लेना है कि पेपर आपको ही देना है, राइट। तो जब आपको ही पेपर देना है, आप ही उसके मालिक हो, तो कैसा पेपर देने वाले हो तो सब आप पे डिसाइड होता है। तो बिल्कुल घबराइए नहीं, आपके हाथ में जैसे ही क्वेश्चन पेपर आता है सबसे पहले उसको पेशेंसफुली रीड करें। अगर पेपर जितनी भी देर का है उसको आप फिफ्टी फिफ्टी टाइम पर डिवाइड कर दें, फिफ्टी परसेंट टाइम आप अच्छी तरह क्वेश्चन पेपर को पढ़ लें, वहीं पर सेवेंटी परसेंट क्वेश्चंस के आंसर्स डिक्लेयर हो जाते हैं, क्योंकि हमें आंसर्स मालूम होते हैं या करीबन करीबन मालूम होते हैं। लेकिन अभी भी बहुत सारे ऐसे क्वेश्चंस होते हैं जो हमें कंफ्यूज करने वाले होते हैं या बिल्कुल हमारी रीच से बाहर होते हैं। अब हम उन क्वेश्चंस की तरफ जाने वाले हैं। अभी टिक कोई भी क्वेश्चन नहीं करना है। तो ये पहली चीज़ है वो आपने कर लेनी है। पहले अपना टाइम देख लेना है और टाइम के साथ आपने अभी किसी भी क्वेश्चन को टिक नहीं करना है, सिर्फ अच्छी तरह से रीड करना है। याद रखिए, जब भी MCQ question paper prepare होता है उसमें tricks भी होती हैं। कई बार जो उसके ऑप्शंस होते हैं वो बिल्कुल सीधे-सीधे नहीं होते हैं। जैसे आपको कोई लॉ आई तो जिस लॉ को बनाने वाले साइंटिस्ट का नाम स्पेलिंग में मिस्टेक होती है, आपको फंसाने के लिए दिया गया है, आपने फटाफट ओवर कॉन्फिडेंस में आके पटाख से उसको टिक कर दिया, ये काम नहीं करना है, राइट। चलिए, ऐसे सुनने में तो बड़ा अजीब लगेगा, लेकिन पता है आपको, हमारे टीचर्स थे वो हमें कहते थे कि ऐसे हमने और एक्सपीरियंस भी किया हुआ है कि जब हमें ऑप्शंस मिलते थे, चार ऑप्शंस, उसमें जो सबसे लंबा जो ऑप्शन होता था, यानी जो दो तीन चार ऑप्शंस है उसमें जो सबसे लॉन्गेस्ट वाला ऑप्शन होता था, कई ज़्यादातर टाइम हमने देखा वो करेक्ट होता था। तो इसलिए जो option A B C D हों उसमें जो सबसे लंबी लाइन हो या लॉन्गेस्ट आंसर हो उसे आप हमेशा पिक करके देखिएगा, वो कंसेप्चुअल होते हैं और टीचर्स उसे ट्रिक करके तैयार करते हैं, तो वो मोस्टली करके आपको करेक्ट मिलेंगे। एक और चीज़ जो मैंने बहुत बार नोटिस की है, अगर चार ऑप्शंस हैं ए बी सी डी, तो उसमें ए के चांसेस ना के बराबर होते हैं करेक्ट होने के और डी के सेकंड ना के बराबर, लेकिन जो बी और सी है ना वो अक्सर करेक्ट होते हैं, तो उन्हीं दो में आपको टाई होने के चांसेस होते हैं कौन सा आपका करेक्ट आंसर है। तो हमेशा उन दोनों में ही सोचिए कि बेटर आंसर कौन है। अब जो है जो बिल्कुल वियर्ड ऑप्शन है आपके क्वेश्चन में, जैसे मान लीजिए आपको क्वेश्चन आया, कोई भी क्वेश्चन आया और आपको कोई सपोज़ इंग्लिश का क्वेश्चन पेपर है और आपको कोई क्वेश्चन आया और उसमें आपको कोई ग्रामर सेलेक्ट करनी है, ठीक है, और अगर आपको ग्रामर सेलेक्ट करनी है तो जो बिल्कुल हो ही नहीं सकता उसको तो सबसे पहले निकाल दीजिए, अपनी गेसिंग में ही नहीं है वो, उसको पहले हटा दीजिए। तो वैसे चार में से दो ऑप्शन तो पहले निकल जाएंगे, बचेंगे दो, तो जो क्लोजेस्ट और जो सबसे पहले करेक्ट लग रहा है आपको सबसे पहले, क्योंकि साइकोलॉजी कहती है हमेशा फर्स्ट जो थिंकिंग होती है हमारी वो करेक्ट होती है। हम जब ज़्यादा सोच विचार करते हैं ना तो हम हमेशा गलत आंसर चूज़ करते हैं, तो जो सबसे फर्स्ट थिंकिंग में आपको करेक्ट आंसर लगे उसे ही आप टिक कर दीजिए। ये चीज़ भी आप ज़रूर अप्लाई करके देखिएगा। तो क्या कर देना है, सबसे पहले तो आपको वो आंसर को रिमूव कर देना है जो वियर्ड है, उसको सबसे पहले निकाल देना है। सेकंड, फर्स्ट ए और डी को ज़्यादा करके मत सेलेक्ट कीजिए, बी और डी ऑप्शंस में से चूज़ करके देखिए कौन सा बेटर आंसर है। लॉन्गेस्ट वाले ऑप्शन को पिक ज़रूर कीजिएगा, वो अक्सर करेक्ट होते हैं। मैथ्स के भी क्वेश्चंस में हमेशा यूनिट पर ध्यान दीजिएगा, मैथ्स में और फिजिक्स में यूनिट पर ध्यान दीजिएगा। अगर यूनिट ही रॉन्ग है तो वो आंसर तो पहले ही आपके लिस्ट से बाहर हो जाएगा। किसी की यूनिट के रिलेटेड कोई क्वेश्चन है, मान लीजिए आपको कोई प्रेशर से रिलेटेड क्वेश्चन आ गया, मोमेंट ऑफ इनर्शिया से क्वेश्चन आ गया, और आपके वहाँ पे यूनिट के ही, मतलब जो आपने यूनिट का जो ऑप्शंस दिए हुए हैं वहीं पे गलती है, फिर तो आपने उसको चूज़ ही नहीं करना है, वहीं पे उसको माइनस कर दीजिए। नंबर पर तो ध्यान देने की भी ज़रूरत नहीं है, राइट। उसी तरह से कई बार क्या होता है, किसी साइंटिस्ट के नाम से रिलेटेड क्वेश्चंस होते हैं, पोएट के नाम पर क्वेश्चंस होते हैं, या किसी हिंदी में लेखक के नाम पर क्वेश्चंस होते हैं, ज़्यादातर या पोएम के नाम पर होते हैं, कहानी के नाम पर होते हैं। इसमें हम अक्सर क्या गलती करते हैं, उस नाम में छोटी मोटी चीज़ें चेंज कर दी जाती हैं और हम रैंडम, हमारा जो दिमाग होता है ना वो एक बहुत ही चालाक ऑर्गन है, तो वो फटाक से उस क्वेश्चन को पिक कर लेता है या उस आंसर को क्लच कर लेता है जो बिल्कुल मिलता जुलता करेक्ट वाला उसने पढ़ रखा है, तो फटाफट हम उसे चूज़ कर लेते हैं। नहीं, रुकिए और देखिए कि वो आंसर क्या वही है जो आपने पढ़ा है। कहीं ऐसा ना हो कि जल्दबाजी में ओवर कॉन्फिडेंस में आकर आपने बिना पूरा नाम पढ़े ही उसे टिक कर दिया हो। ठीक है, कई बार उसमें कुछ छोटी सी एरर ज़रूर डाली हुई रहती है जिसकी वजह से हम फंस जाते हैं, तो यहाँ भी थोड़ा केयरफुल रहिएगा। अब मैं बताती हूँ एक बहुत बड़ा वाला प्रो टिप जो कि मैंने अक्सर नोटिस किया है, नन ऑफ दीज और ऑल ऑफ दीज वाला है। अक्सर नन ऑफ दीज और ऑल ऑफ दीज जब दिए हुए रहते हैं एमसीक्यू क्वेश्चन में, वो अक्सर करेक्ट आंसर्स होते हैं, उनको तो ज़रूर पिक कीजिए, अक्सर आपके आंसर्स करेक्ट हो जाएंगे। तो ये जो छोटी छोटी स्ट्रैटेजी हमें फॉलो करनी सिखाई गई थी या हमने खुद ही इन्वेंट कर ली कह लीजिए, तो मुझे लगता है मैं आज आपसे शेयर करूं और आपको भी इसका फ़ायदा उठाने को दूं। तो सभी स्टूडेंट जो भी एग्ज़ाम दे रहे हैं उनको इसका फ़ायदा ज़रूर मिलेगा। इस वीडियो को सबको शेयर ज़रूर कीजिएगा और इसी तरह के सारे वीडियो ज़रूर देखिएगा जो भी मैंने स्टूडेंट रिलेटेड बनाए हैं और एग्ज़ाम रिलेटेड बनाए हैं। और इसी तरह के बहुत सारे अपडेट्स मैं लाती रहती हूँ। अपने सजेशंस बिल्कुल दिल खोल कर देते रहिए। आप सबों का बहुत सारा थैंक यू मेरे चैनल पर इसी तरह बने रहने के लिए और हमेशा लगातार अपना प्यार देते रहने के लिए। मिलते हैं जल्दी ही अगले वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखिए और गुड लक अपने एग्ज़ाम्स के लिए। हाँ।